आपके पास चाहे तो छः माइक का हो, आठ माइक का हो, बारह माइक का हो, सोलह माइक का हो, कितने का भी आपके पास मिक्सर है, डीजे मिक्सर या माइक वाला मिक्सर। तो hi friends, welcome to my YouTube channel djdk star official. और आज बात करने वाले हैं डीजे मिक्सर के बारे में। जैसा कि हमारे पास ये डीजे मिक्सर है, ठीक है, ये डीजे मिक्सर है, ये माइक वाला मिक्सर है, ठीक है, ये डीजे मिक्सर है, ये माइक वाला मिक्सर है। तो इन दोनों के बारे में बताएंगे। आपका अगर आवाज़ दबी दबी रहती है, आवाज़ फटी फटी आती है और काफ़ी प्रॉब्लम है जिनके बारे में बात करेंगे। काफ़ी भाई बोल रहे हैं कि भाई मेरी स्लाइड ख़राब हो गई या मिक्सर ख़राब हो गया और मिक्सर में काफ़ी प्रॉब्लम है, इनके सब के बारे में डिटेल में बताएंगे। और ये स्लाइड कितने की आती है, ये वॉल्यूम कितने की आती है, सबके बारे में बताएंगे। और आवाज़ फाड़ रहा है तो क्या करें, अगर मिक्सर से आवाज़ बैठ रही है और ये प्रेशर नहीं दे रहा है मिक्सर तो क्या करना चाहिए, तो इन सब के बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे कि क्या करना चाहिए आपको ऐसे में, ठीक है। आप कहीं रिपेयर करवाने ले जाते हो तो वहाँ पर काफ़ी रुपए लिए जाते हैं आपसे, और मैंने दिए हैं, ठीक है। जब मैं नहीं जानता था तो मेरे काफ़ी एम्पलीफायर ख़राब होते थे, स्पीकर ख़राब होते थे, बहुत रुपए मैंने दिए। मैंने सोचा कि क्यों ना ये काम ही सीख लिया जाए और सबको बताया जाए कि भाई इसमें इतने का खर्चा आता है, ये चीज़ इतने मिलती है। सब अगर थोड़ा-थोड़ा अपना अपना काम करोगे, किसी रिपेयर वाले के पास जाना नहीं पड़ेगा और ख़ुद कर लोगे तो प्रॉब्लम नहीं आएगी ज़्यादा, ठीक है। तो इसका ध्यान रखें। हमारे पास जैसा कि ये मिक्सर है, ठीक है, आपके पास चाहे तो छः माइक का हो, आठ माइक का हो, बारह माइक का हो, सोलह माइक का हो, कितने का भी आपके पास मिक्सर है, डीजे मिक्सर या माइक वाला मिक्सर, ठीक है। तो आपको देख लेना है, आपका अगर स्लाइड ख़राब हो गई है, ठीक है, तो ये स्लाइड आप मार्केट जाओ और ख़ुद लेके आओ, ठीक है। ये स्लाइड ओनली बीस पच्चीस तीस रुपए में मिलती है, ठीक है। और अगर वॉल्यूम आपका ये ख़राब हो गया है तो मिक्सर खोलो और उसका नंबर देख लो वॉल्यूम का, ठीक है, जितना भी है उसी नंबर का आप वॉल्यूम लेके आओ और डालो और आपका मिक्सर है वो सही हो जाएगा। ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो हमारे मिक्सर में स्लाइड से और वॉल्यूम से आती है, बाकी और कहीं से कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं होती है। आपका अगर ये नहीं पकड़ रहा है आउटपुट तो आप ये चेंज कर दो, ये भी आपको दस से पंद्रह रुपए में मिलेगा, ज़्यादा महंगा नहीं है, बीस रुपए तक का आपकी मार्केट में मिल जाएगा। ऐसा होता है अलग-अलग मार्केट में अलग-अलग प्राइस होते हैं, कहीं ज़्यादा है तो कहीं कम है, ठीक है। और आप कहीं रिपेयर करवाते हो तो भाई साहब इतने रुपए जाते हैं इस मिक्सर के रिपेयर करवाए के, जिसका जवाब नहीं। मैंने करवाए हैं, मुझे पता है। और बाद में जब पता लगा मुझे कि भाई ये इतने सस्ते आते हैं, तब भाई सच में यार बड़ा मूड ख़राब हुआ और मैंने फिर डीजे का काम थोड़े दिन बंद किया, दो तीन महीने मैंने कोई काम नहीं बजाया, कोई काम नहीं किया, ठीक है। तब ये काम सीखा, फिर कर रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। मैंने उससे कहा था रिपेयर वाले से, भाई तूने रुपये तो ज़्यादा ले लिए, फ़िलहाल अगर मैं सीख गया ना तो भाई सबको बताऊँगा, सबको सिखाऊँगा, ठीक है। तो वो हंसने लगा और मजाक में मेरी बात ले गया, ठीक है। एम्पलीफायर भी रिपेयर करवाने के लिए मैंने काफ़ी काफ़ी दूर गया हूँ, बहुत बहुत दूर गया हूँ। हर जगह के रिपेयर वाले एक से ही हैं और ये लोग हैं ना समझते नहीं हैं और सामने रिपेयर नहीं करते हैं, जिससे कि एम्पलीफायर में कि कोई बंदा जान ना जाए, ठीक है। मैंने कई ठिया बात की, ठीक है, कि भाई मुझे रिपेयरिंग सिखा दोगे, तो बोले भाई मैं रिपेयर सिखाता नहीं हूँ, ठीक है। उन्हें पता है अगर मैं रिपेयर करना सिखा दूंगा तो ये बंदे हमारे पास कहाँ आएंगे, खुद रिपेयर कर लेंगे। तो आप ऑनलाइन भी सीख सकते हो, आपको काफ़ी वीडियो यूट्यूब पर मिल जाएंगी। मैं भी इसी तरीके की वीडियो बनाता हूँ, तो इससे आपको इतनी हेल्प हो रही है तो आप क्यों नहीं सीख सकते मुझे। मगर आप धीरे धीरे सीखना चाहोगे तो सीख जाओगे। खुद का करो, अगर दूसरे का नहीं कर सकते तो खुद का तो कर सकते हो, खुद के तो पैसे बचा सकते हो, फालतू नहीं देने पड़ेंगे। तो ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है हमारे ये वॉल्यूम से भी आती हैं, ठीक है। चरचराने की, परपराने की आवाज़ आती है, वो इसी से आती है, ठीक है। और अगर ये मिक्सर ख़राब होता है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये आउटपुट जो हम लगाते हैं एम्पलीफायर से, एम्पलीफायर से अगर करंट आ जाता है तब जाके हमारा जो इसका सप्लाई है वो सबसे पहले ख़राब होता है, ठीक है। अगर करंट आ जाता है आउटपुट से मिक्सर में तो, ठीक है, सबसे पहले ये ख़राब होता है। तो इस ये प्रॉब्लम से ये ख़राब हो सकता है। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है जिससे कि ये ख़राब हो। वॉल्यूम ज़्यादातर ख़राब होते हैं, इसी से काफ़ी प्रॉब्लमें आ जाती हैं। तो आपका कोई सा मिक्सर है तो क्वालिटी आपकी सही नहीं देगा, अगर स्लाइड ख़राब है या कोई सी वॉल्यूम ख़राब है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हमारी इसी में आती है, ऊपर वाले में। बाकी अंदर से ख़राब होगा तो सप्लाई आपकी जा सकती है, अगर यहाँ से करंट चला जाएगा आउटपुट से तो। अगर ज़्यादा लाइट तेज़ आ गई तो आपका उड़ जाएगा अंदर से ट्रांसफार्मर, तब ख़राब हो जाएगा। तो अगली बार मैं वीडियो दूंगा इस मिक्सर को रिपेयर कैसे करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ अगली वीडियो में।